नमस्कार जैसाहिराम आप देख रहे हैं चैनल ब्रिज मोहनसूरी तो आज नया विशे लेकर मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ जो आपको मैं अभी दिखाने वाला हूँ तो आएए देखते हैं आज का नया विशे आज हम बात करेंगे 21 एपरल 2019 की 21 एपरल 2019 को रवी बार है और आपने ये उपाय करना है आप जानते हैं प्रति दिन एक उपाय बताया जाता है जो आपकी जिंद की बदनने के लिए परियाप्त है ये उपाय किसी भी राशी का विक्ति कर सकता है और ये उपाय आप पर कोई भी दशा महादशा अंतरदशा चल रही हो आप कर सकते हैं इसका आपको लाब मिलेगा और ये परिवार के अन्यस दस्यों के लिए भी किया जा सकता है उसके कुछ नियम है जो कि इस वीडियो के अंत में आपको समझाए जाते हैं तो अब हम बात करेंगे 21 एपरल 2019 रवी ब आप गेहूं यानि कनक वीट ये दान कर सकते हैं मातरा 80 ग्राम या 800 ग्राम हो तो बहुत अच्छा है दोनों दान करने हो गोड़ भी दान करना हो गेहूं भी दान करना हो तो भी आप कर सकते हैं उसका भी आपको विशेश रोप से लाब मिलेगा बहुत सारे लोग पूछत उतक हो पातक हो तो ये उपाय किये जा सकते हैं बिल्कुल किये जा सकते हैं और करने चाहिए ह तो यदि हम बहुत इधिक लाब लेना चाहते हैं तो हमें आगे बढ़कर दूसरों को भी इस बाबत बताना चाहिए और खुद भी करना चाहिए आज का जो ये टोटका है ये बहुत लाब देता है आप जानते हैं मैं प्रति दिन एक उपाय बताता हूं ये उपाय आपकी कोई भी राशी है आपका कोई भी ग्रह है आप कर सकते हैं यानि किसी पर कौन सी राशी चल रही है किसी पर कौन सा ग्रह चल रहा है कौन सी महादशा चल रही है कौन सी अंतरदशा चल रही है इसका कोई विचार नहीं है ये जो मैंने उपाय बनाए होते हैं ये गोच्र राशी ग्रैहों को देखते हुए सयुक्त रूप से बनाए होते हैं जो आपको लाब देते हैं आपके ध्यातमिक्ता को बढ़ाते हैं और आपके सभी ग्रैहों को उच्च करते हैं यदि परिवार का एक सदस्य करता है से हाथ में जल ले ले ये फिंगर को ऐसे करके हाथ में जल ले और संकलब करे कि मैं जो ये उपाय करने जा रही हूं या करने जा रहा हूं इसका फल फला फला व्यक्ति को मिले या मेरे पुरे परिवार को मिले और फिर जल असे जमीन पर गिरा दें, तो इसका लाब पूरे परिवार को मिलेगा, यानि ये ऐसे टोटकी हैं, ऐसे उपाएं हैं, जो आपका बहुत उधार कर सकते हैं, इनको आम मत समझिए, मैं प्रती दिन बता रहा हूं, प्रती दिन मेहनत करता हूं आप लोगों के लिए, मेरी इच्छा ये है कि आप खुश है, मेरी इच्छा ये है आपके घर में बहुत सरा धन आए, मेरी इच्छा ये है कि यदि आपके पती, आपका बेटा, आपकी मा, आपके पिता, कोई भी आपसे नराज है, तो मिलन हो जाए, मैं ये चाहता हूं आपका करजा उतर जाए, मैं ये चाहता हूं अपना मकान हो, मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी दुख आपके पास ना आए, तो इसलिए नए-नए टोटके, नए-नए उपाये डूंड कर लाता रहता हूँ, तो आप कीजिए, दिल से कीजिए, वैसे आपको पता दू कि यदि कोई प्रबल समस्या हो जैसे कुछ लोगों के बच्चा नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, अब जनम कुणली में यदि पांचवे घर में राहू बैठे हैं और बहुत शक्ती लेकर बैठे हैं, तो बेटे की प्रबलम आएगी, प्रंतो उसका उपाय क्या है, पती-पत्नी की दुबारा शादी करवा दीजिए, बच्चा हो जाएगा, आप सभी मत करना शुरू कर देना ये, ये देखना पड़ता है जनम पत्री में, अलग-अलग उपाय होते हैं, तो जनम पत्री में परतेक समस्या का हल अच्छ्य पा हुआ है, सिर्फ डून्दने की वशक्ता है, हम डून्दते हैं, फिर आपको हल बताते हैं, कई बर होता है, बहुत प्रबल योग है, वो योग कारे नहीं करता है, जब उस योग में कारे होता है, तो सब कुछ होना है यानि योग है, योग ने आपको विदेश बेज दिया, आप वो एक्टिवेट नहीं है, आप विदेश घए, वहाँ काम्याब नहीं हो रहे हैं, परनतु जैसे ही योग एक्टिवेट हुआ, आप काम्याब हो गए, तो यह सब कुछ जनम पत्री में होता है, परनतु यह जो बहुत एहम होते हैं, इनको कीजिए, जितना कर सकते हैं कीजिए, किसी दिन नहीं भी कर पाते हैं, तो कोई प्राब्लम नहीं है, प्रन्तु कोशिश कीजिए, प्रति दिन कीजिए और यदा से यदा शेर भी कीजिए, जैसे चक्रवती व्याज होते हैं, मूलदन, फिर उसके प्रापत होता है उसका हिस्सा आपको भी मिलता है तो इस प्रकार आप लाब ले सकते हैं इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए मैं ब्रिज मौन सूरी आप से इजाज़त चाहता हूँ यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेप पर कर सकते हैं प्रंथु जवाब आपको 5-6 दिन के बाद ही मिलेगा यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप वट है तो समय लग जाता है यदि योग नहीं है तो फिर इमिजेटली उसका हम आपको बता देते हैं प्रंथु यदि योग है तो अच्छे डंग से देखकर ही बताते हैं प्रंथु जनम पत्री देखने में 4-5 दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा ये आपको नोटिफकेशन बेज दी जाती है कि समय लगेगा आप जानते हैं कि हमारी जन्म पत्री में बहुत सरे ग्रह होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जन्म पत्री में बहुत सरे योग होते हैं आपने देखा होगा बहुत सर बहुत सारे लोगों को बच्चा नहीं होता है, बहुत सारे लोगों को करजा रहता है, रोगी रहते हैं, क्यों रहते हैं, इन सब का समादान हमारी जनम पत्री में होता है, जब हम जनम पत्री देखकर उपाई डूनते हैं, और आप लोग उन उपाईों को करते हैं, तो पूर आपको भी मिलेगा। तो मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, खुश रहें और अपना द्यान रखें।